नमस्ते दोस्तों, स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? ये CA FINAL NOV 2020 का आखिरी दो क्वेश्चन हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं। क्वेश्चन वन टू फोर हम लोग ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुके हैं और जो भी करेक्शंस थे वो हम लोग बता चुके हैं। और ये जो question paper है आप हमारे telegram चैनल से डाउनलोड भी कर सकते हैं। मैं CS K K Agrawal, ICAI and ICSI tax faculty. Messrs Fly-by-Night tour operators availed ITC in respect of certain transactions where no such supplier was existent or from a person not doing any business from the registered place of business. तो बेसिकली मैं आपको ऑब्जेक्टिव बता देता हूँ रूल 86A का। ऑब्जेक्टिव ये था क्योंकि बहुत सारे फेक रजिस्ट्रेशन हो रहे थे GST में। फेक रजिस्ट्रेशन होने का एक कारण ये भी था कि फिजिकल प्लेस ऑफ बिजनेस को चेक नहीं किया जा रहा था, वहां पर लोग जाते नहीं थे, जैसे पुराने सेल्स टैक्स department में लोग जाके चेक करते थे, सिक्योरिटी मांगते थे, श्योरिटी मांगते थे, तब जाके उनका सेल्स टैक्स में रजिस्ट्रेशन होता था। और ये चीज हुई नहीं। इसको थोड़ा सा ठीक करने के लिए वो आधार कार्ड बेस्ड रजिस्ट्रेशन उन्होंने शुरू किया, लेकिन वो भी अगर और, और आधार कार्ड रजिस्ट्रेशन में ये तो होगा कि आधार कार्ड से वो बंदा एग्जिस्ट तो करता है, लेकिन उसमें भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि अभी, अ, झारखंड में एक लेबरर पकड़ा गया, उसने 4-5 करोड़ का टैक्स ही नहीं जमा करवाया GST का। तो ऐसे लोग भी हैं। तो इसीलिए रूल 86A लेके आया गया कि जुरिस-, अ, कमिश्नर को एक पावर दे दिया गया कि आईटीसी तो है आपके पास, आपने क्लेम भी किया, थ्री बी में नजर भी आ रहा है, लेकिन मैं आपको यूज करने नहीं दूंगा, मैं ब्लॉक कर लूंगा for a temporary period of 1 year, जब तक आपका केस चलता रहे। और उसके बाद केस उस बना के रफा दफा करेंगे, अगर वो केस में कुछ नहीं रहा तो आईटीसी जो ब्लॉक था उसको ओपन कर देंगे। ये कहानी है बेसिकली रूल 86A की। तो जहां पर फेक इनवॉइसेस का केस है, रजिस्टर्ड पर्सन जो सप्लायर है वो नहीं मिल रहा है, रिसिपिएंट नहीं मिल रहा है, या जिस जगह में रजिस्ट्रेशन करवाया वो जगह ही एग्जिस्ट नहीं करती है, तो ये ऐसे काफी सारे सर्कमस्टांसेस थे जहां पर रूल 86A, हाँ, department ये पावर एक्सरसाइज कर सकता है। तो मैंने आपको मोटा-मोटी बता दिया रूल 86A अगर आप, अ, पढ़ेंगे तो उसमें पूरा डिटेल में लिखा हुआ भी है। ये रूल 86A 4 और ये आया कब ये भी आपको जानना बहुत जरूरी है। ये 26 फरवरी 2019 को इफेक्टिव हुआ, जहां पर ये कहता है कि स्ट्रेंथ ऑफ टैक्स इनवॉइसेस, जहां पर रजिस्टर्ड पर्सन जिसने इशू किया है वही नॉन एग्जिस्टेंट है, या फिर, अ, एग्जिस्टेंट तो है लेकिन जहां पर है वो प्लेस ऑफ बिजनेस ही एग्जिस्टेंस में नहीं है, या फिर Without receipt of goods और सर्विसेज और बोथ है, और जो अवेल कर रहा है वही गायब है। ये तो बहुत सारे केसेस हैं जो इसमें सारे लिखे हुए हैं। इसमें जो पॉइंट है, such restriction shall cease to have effect after the expiry of period of 1 year from the date of imposing such restriction. तो जैसे ही रिस्ट्रिक्शन इंपोज किया वैसे ही कमिश्नर को, और इसमें पावर किसको दी है, कमिश्नर और an officer authorised by him in this behalf, not below the rank of an assistant commissioner. तो ऑब्वियसली क्वेश्चन में जो लिखा हुआ है वो Deputy Commissioner लिखा हुआ है, वो तो उसके पास पावर है रिस्ट्रिक्ट करने का, लेकिन एक बार एक्सरसाइज कर लिया तो उनको काफी ज्यादा ऑन द टोज रह के ये प्रूव भी करना पड़ेगा। अब आते हैं Question 5B में, जहां पर Jagjeevan Ram has filed GSTR form 3B और वो लेट फाइल किया है, और लेट फाइल करेगा तो ऑब्वियसली, अ, 3B के साथ टैक्स भी जाता है, पीएमटी जीरो सिक्स का चालान भी जाता है, और टैक्स कलेक्ट कर लिया, जमा नहीं करवाया, तो क्या उसके अगेंस्ट सेक्शन 73 सबसेक्शन 11 में जो पावर है वो एक्सरसाइज करके उसके ऊपर क्या पेनल्टी लगाई जा सकती है, 10% ऑफ टैक्स और रुपीज 10,000 व्हिचएवर इज हायर। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया था, वहां पर सजेस्टेड आंसर में लिख दिया यस लगाई जा सकती है। बाद में शायद उनको ख्याल आया होगा कि नहीं नहीं ये तो हमने कुछ गड़बड़ कर दिया है, एक सर्कुलर आया है। ये हमारी बुक है, ये बुक का ही हिस्सा है, मैं आपको दिखलाता हूँ। और एक क्वेश्चन थ्योरी का ये भी आ सकता है, डिफरेंस बिटवीन सेक्शन 73 एंड 74। तो हमने काफ़ी सारे डिफरेंसेस यहाँ पर लिखे हुए भी हैं, और मैं सबसे पहले सर्कुलर दिखलाता हूँ। ये question paper आप डाउनलोड कर सकते हैं, और मैं आपको पहले क्वेश्चन और जो सर्कुलर है 76/50/2018 डेटेड 31 दिसंबर 2018 है। Whether penalty in accordance with section 73 subsection 11 of the CGST Act should be levied in cases where the return in GSTR 3B has been filed after the due date of filing of such return. आप देखिए सेक्शन 73 का पेनल्टी तो तभी लग सकता है जब उसको शो कॉज नोटिस भेजेगा, फिर उसके बाद कार्रवाई करेगा, इन्वेस्टिगेशन करेगा, और यहाँ 3B में तब जाके पेनल्टी लगेगी सेक्शन 73 में। इतना टाइम नहीं है ऑफिसर के पास, वो कहेगा यार जनरल पेनल्टी लगा के खत्म करो अगर लगाना है। वैसे लगाता कोई नहीं है कि 3B लेट फाइल हुआ वहां, अब तो इतने सारे उन्होंने मेजर्स लगा दिए कि 3B लेट फाइल करेंगे तो हम आपका ई वे ब्लॉक, ई वे बिल ब्लॉक कर देंगे। मुझे याद है एक, अ, S S C tax payer call कर रहा है, सर मेरा, मुझे माल भेजना, माल नहीं भेज पा रहा हूँ, मेरा ई वे बिल ब्लॉक हो गया। तो 3B उसको फाइल जबरदस्ती करना पड़ा, क्योंकि ये 3B आपको कंटिन्यूअसली फाइल करना है। ऐसा नहीं हो सकता अक्टूबर नवंबर का फाइल नहीं किया आप दिसंबर का डायरेक्ट फाइल कर सकते हैं, आपको सीरियली फाइल करना तभी फाइल होगा, वरना फाइल ही नहीं होगा। तो उन्होंने ये सर्कुलर में लिख भी दिया कि ये पावर तो है, but they will not exercise this power, they will not exercise this power. तो इसमें it may be noted that a show cause notice is required to be issued to a person where it appears to the proper officer that any tax has not been paid short pay this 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 has been this. The provisions can be invoked only when the provisions of section 73 are invoked. यानी कि show cause notice के बाद ही पॉसिबल है। The provisions of 73 Are generally not invoked in case of delayed filing of return. यानी कि उनके पास पावर तो एक्सरसाइज नहीं करेंगे ये सर्कुलर में, and circulars are binding on the department. तो department के जितने भी ऑफिसर्स उनको कह दिया गया कि भैया लेट फाइल कर रहा तो मत करो, ज्यादा से ज्यादा करना है तो ये 125 की पेनल्टी लगा देना, वो ज्यादा अच्छा है। तो ये कहानी थी, आ, इस सर्कुलर की। तो अब हम लोग अब आगे देखें तो देखिए, अगर आप आर्टिकलशिप कर रहे हैं तो ये सारी चीजें जो मैं बोल रहा हूं उसको आपको समझ में आएगा। आर्टिकलशिप नहीं कर रहे हैं, डमी उमी कर रहे हैं, तो आपको मैं बता रहा हूं कि आर्टिकलशिप करना बहुत जरूरी है, तभी आपको प्रैक्टिकल चीजें ब-, समझ में आएंगी। List out the conditions for duty credit scrip entitlement under service exports from India scheme and determine whether following cases are eligible for the benefit under SEIS. मैं आपको बता दूं, हम लोग फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की बुक फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं, फ्री में। और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के हमने स्लाइड्स भी बनाई हुई है, वो भी आप फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हमारी वेबसाइट है taxbykk dot com, यहाँ फ्री में जाएंगे आप तो आप फ्री में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की book, guide to foreign trade policy, ये बुक है, डाउनलोड कर लीजिए आप, फ्री है ये। और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की पीपीटी, ये भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की पीपीटी, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की बुक प्लस CA FINAL का आईडीटी एग्जाम, इसमें बहुत सारे हमने यूट्यूब के, आ, आ, लिंक्स डाले हुए हैं, वो आप चेक कर सकते हैं, पूरा सिलेबस के साथ है। तो अच्छी, बहुत अच्छी बुकलेट बनी हुई है, you can check it out. और, और भी बहुत कुछ है, आप इसको चेक कर लीजिएगा। मैं वापस आता हूँ आपका बिना टाइम ज़्यादा लिए हुए। अब इसमें ये कहता है मिस्टर राज जो इंडिविजुअल है, इसको US dollar 12,500 as consideration for services provided during the year. He is also paid 3,000 towards services received from abroad. तो इसमें आप इंडिविजुअल का जो नेट फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग है वो कम से कम 10,000 का होना चाहिए, तभी आपको SEIS का बेनिफिट मिलेगा। तो services provider of notified services located in India shall be rewarded under SEIS। और इसमें एक कंडीशन ये भी है कि आपके पास आईईसी नंबर जरूर होना बहुत जरूरी है। और इसमें जो लिखा हुआ है, such provider should have minimum net foreign exchange earning of 15,000 in year, लेकिन अगर आप इंडिविजुअल है तो मिनिमम 10,000 होना चाहिए इन ए ईयर। तो यहां पर अगर नेट फॉरेन एक्सचेंज अर्नर आप देखेंगे तो इट इज ओनली 9,500। ये वाला नोटिफाइड में नहीं है कि आप जॉब करके आप पैसा कमाएंगे। तो he has also received US dollar 4,000 towards employment rendered abroad during that year. तो क्योंकि ये जॉब करके ये नोटिफाइड में नहीं है, इसलिए हम लोग इसको कंसिडर नहीं कर रहे। तो यहाँ not eligible for SEIS benefit. आने वाले समय में ये SEIS benefit खत्म हो रहा है।
मेसर सर्विस लिमिटेड कंपनी है तो यहाँ पर नेट फॉरेन एक्सचेंज कम से कम 15,000 होना चाहिए, लेकिन ये 15,000 एज ए शेयर कैपिटल आ रहा, लोन आर के रूप में आ रहा है, डेप्ट के रूप में आ रहा है, तो दैट इज नॉट अलाउड। और इन्होंने यहाँ पर लिखा भी है, ये हमारी किताब है जहाँ पर हमने ineligible categories under SEIS. Foreign exchange remittance other than those earned for rendering of notified service would not be counted for entitlement. Thus, other sources of foreign exchange earnings such as equity, debt, donations, receipts of repayment of loan, etc., and any other inflow of foreign exchange unrelated to rendering of service would be ineligible. वापस आते हैं तो ये भी इनएलिजिबल हो गया। Mrs Anita has received 15,000 as consideration for services provided during the year. तो ये एलिजिबल तो है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसके पास एक्टिव आईईसी नहीं है। Assume that except in case 3 above others have an active IEC, तो यहाँ नहीं है तो यहाँ भी इनएलिजिबल हो जाएगा, नॉट एलिजिबल। ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी की बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने दोबारा बोल दिया, वेबसाइट में जाएंगे मिल जाएगी आपको। अब हम लोग क्वेश्चन 6 देखते हैं। क्वेश्चन सिक्स ए मुझे कंफ्यूज कर रहा था, ये क्या पूछना चाह रहे हैं, वैसा तो क्लियर है लेकिन एक बार पढ़ने से लगा कि अरे ये क्या हो क्या रहा है। Mister Mahendran is aggrieved by the order of revisional authority and wants to make an appeal to the first appellate authority. Now first appellate authority अगर आप देखेंगे तो first appellate authority is commissioner appeal. तो रिविजनल अथॉरिटी में अगर के ऑर्डर के अगेंस्ट अग्रीव्ड हैं तो जो जहां जो, अ, अपील में जाएगा that is GST appellate tribunal, तो उसको हम लोग सेकेंड लेवल बोलते हैं, फर्स्ट लेवल तो नहीं बोलते हैं। इन्होंने लिख दिया तो वो पूछना क्या चाह रहा है कि वो कर सकता है नहीं कर सकता है। और हम लोग वापस आते हैं कहाँ, question paper में। तो Mister Mahendra is aggrieved by the revisional authority and wants to make an appeal to the first appellate authority. While commenting on the decision of Mister Mahendra, you are required to state the powers of revisional authority. ना ये, ये कंफ्यूजिंग कर रहा है कि या तो ये दोनों से अलग-अलग क्वेश्चन बनाना चाह रहे थे, ये एक साथ मिक्स हो गया है। तो while commenting on the decision of Mister Mahendra, you are also required to state the powers of revisional authority. While commenting on the decision of Mister Mahendra wants to make an appeal to the first appellate authority. First appellate authority में नहीं जाएगा, GST appellate tribunal में जाएगा। तो this is the decision which Mahendra has taken. ठीक है, तो इसके बारे में फिर पूछते हैं। अब वो ये क्यों पूछ रहा है, क्योंकि, अ, रिविजनल अथॉरिटी का पावर्स बताइए, revise the order subordinate officers कर सकता है। तो what is the time period of for the revisional authority to exercise the power of revision, या तो वो सा-, खाली अपीलेट ट्रिब्यूनल के बारे में पूछता है। खैर इन एनी केस जो उन्होंने पूछा उसके बारे में जवाब देना हमें क्या है। तो रिविजनल अथॉरिटी के बारे में अगर पावर देखें तो हम लोग एक बार सेक्शन Revision, powers of revisional authority, यहाँ पर सारा हमने लिखा हुआ है। जो टाइम पीरियड है that is the period specified under section 107 subsection 2, वहां पर 6 मंथ लिखा हुआ है, हैज नॉट येट एक्सपायर्ड और more than 3 years have expired after the passing of the decision और order sought to be revised. तो this is the power of revision, मतलब टाइम पीरियड है। तो ये what is the time period, 6 month to 3 years, बाकी आप देख लीजिएगा। फिर है who are the members of GST council, central government में एक फाइनेंस मिनिस्टर, दूसरा स्टेट मिनिस्टर और स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर जिसको हम लोग कहते हैं, और state finance ministers, state FM, ये सारे मेंबर्स हैं। Enumerate any two recommendations that can be made by GST council. एक तो रेट है और दूसरा बहुत सारे लॉ में चेंजेस अगर आते हैं तो बिना इनके रिकमेंडेशन के नहीं आ सकते। तो बहुत सारी चीजें हैं जिसमें एक रेट्स एंड लॉ है। Decides with reason whether the registration is required under CGST Act 2017 in the following independent cases. A casual taxable person has provided in has provided interstate supply of notified products being textile hand printing amounting to this. तो शुरुआत में जब GST आया था तो हमने बहुत ज़्यादा माथापच्ची की थी इसके ऊपर कि एक क्राफ्ट्समैन है जो हैंडमेड हाथों से चीज़ें बनाता है और यूपी और दिल्ली के बॉर्डर में रहता है, वो वहाँ से क्रॉस कर जाएगा तो क्या आप उससे रजिस्ट्रेशन मांगेंगे, इंटरस्टेट सप्लाई कंपलसरी रजिस्ट्रेशन। तो उनको ये गवर्नमेंट को ये प्रोएक्टिव है बेसिकली ये गवर्नमेंट, और उन्होंने एक नोटिफिकेशन लेके आ गई 56। इससे पहले भी आया था, नॉट ओनली इन 2018, 2017 में भी आया था, उसके बाद कई नोटिफिकेशन आए। तो लेटेस्ट नोटिफिकेशन हमने लिखा हुआ है। मैं अगर आपको नोटिफिकेशन दिखलाऊं तो ये नोटिफिकेशन लेके आए सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 के अकॉर्डिंग। तो उनके पास पावर था सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 में, और सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 में they came out with the notification, और उस नोटिफिकेशन में ये सारी बातें उन्होंने लिखी, कंडीशंस भी लिखे। और ये देखिए, casual taxable person making interstate supplies of handicraft goods और जो person making interstate supplies of handicraft goods. तो ये दोनों नोटिफिकेशन आए। ये फिफ्थ अगर मैं देखूं तो ये नोटिफिकेशन आया कब है, 17 में आया था, 2017 में, 14 सितंबर 2017। जुलाई 2017 में GST लागू हुआ, 1 जुलाई को। देखिए सितंबर में आ भी गया, फिर उन्होंने चेंज किया अक्टूबर में, फिर इन्होंने लेटेस्ट सारे नोटिफिकेशन को एक साथ ले आए 56 2018, 23 अक्टूबर 2018 में। और उन्होंने एक जो लाइन लिखी है वो लाइन ये लिखी है उस नोटिफिकेशन में, the notified products when made by the craftsman predominantly by hand, even though some machinery may also be used in the process.
और यहाँ पर उन्होंने जो क्वेश्चन बना दिया, और ये क्वेश्चन जो बनाया उन्होंने लिखा कि by both hand and machine equally, equally नहीं हो सकता, प्रीडोमिनेंटली हैंड मोर देन 50% मैं मान लेता हूँ। तो ये अब अगेन डिस्प्यूट का एक हिस्सा हो सकता है कि कह सकता पॉइंट जीरो वन परसेंट हैंड ज़्यादा यूज हुआ था मे बी। तो CTP had obtained PAN and generated e-way bill for तो सब कुछ ठीक है, लेकिन ये दोनों इक्वली है तो इसको रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी है। अब ये एग्जीक्यूट कैसे होगा, कैसे ये पकड़ा जाएगा, ये तो अब कहानी है। department के पास इतना ऑफिसर्स नहीं है कि कैजुअल टैक्सेबल पर्सन के पीछे लगा दे कि उन्नीस लाख पच्चीस, उन्नीस लाख का सेल किया, चलो इसको पकड़ो और फिर इसको आइडेंटिफाई करो, इन्वेस्टिगेट करो, एविडेंस कलेक्ट करो, फिर कोर्ट में पेश करो, इतना टाइम नहीं है, लेकिन एकेडमिक पर्पस के लिए बहुत अच्छा है डिस्कशन के लिए। अब आ जाते हैं mister Bantu of Delhi doing trading business across India and his intra state turnover details are as below, यानी कि इस दिल, दिल्ली का रेजिडेंट है, मान लीजिए दिल्ली का रेजिडेंट है, दिल्ली, और दिल्ली में एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन उसने लिया हुआ, आंध्र प्रदेश में एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन लिया हुआ, तमिलनाडु में सेपरेट रजिस्ट्रेशन हुआ। दिल्ली का माल दिल्ली में बेचता है, आंध्र प्रदेश का माल आंध्र प्रदेश में बेचता है और तमिलनाडु का माल तमिलनाडु में बेचता है। और यहाँ पर ट्रेडिंग बिजनेस है तो मैं मान के चल रहा हूं ये सिर्फ गुड्स का ही डील कर रहा है, एक्सक्लूसिव इन गुड्स। तो इसका टोटल टर्नओवर अगर देखें तो 40 लाख से कम है। तो उन्होंने एक सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 में एक नोटिफिकेशन लेके आए, अगेन सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 में, और कहा कि अगर कोई any person making intra state exclusive supply of goods तो उसको सेक्शन 22 आप के अकॉर्डिंग रजिस्ट्रेशन लेना होगा, और उसका टर्नओवर को उन्होंने 10 लाख और 20 लाख की जगह 40 लाख कर दिया। लेकिन कुछ कुछ एक्सेप्शन डाल दिए कि भैया अगर आरसीएम आपको एप्लीकेबल है तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है, ये सेक्शन 23 सबसेक्शन 2 आपको एप्लीकेबल नहीं होगा। आप अगर इनके इन गुड्स में अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, इन गुड्स के manufacturer is person engage in making supplies, तो मैन्युफैक्चरर नहीं है, ट्रेडर हैं या मैन्युफैक्चरर हैं, दोनों हैं, तो आप ये वाला नोटिफिकेशन आपको एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर आप इन स्टेट में अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, पुडुचेरी, सिक्किम, तेलंगाना, तो आंध्रा नहीं है, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तराखंड में अगर आपका बिजनेस है तो ये 40 लाख का लिमिट आपको एप्लीकेबल नहीं होगा। और बाकी तो है ही। तो ये कहानी है। और दूसरा कि आप अगर एक्सक्लूसिव सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहे हो, उसके साथ इंटरेस्ट की भी थोड़ी बहुत अमाउंट आती है तो उसको हम इग्नोर करके चलेंगे। तो ये कहानी थी इसकी। तो ये हो गया। अब और लास्ट कौन सा क्वेश्चन आया है, ये C, Mister X has imported items from abroad. Since he was unable to make a self-assessment, he has sought provisional assessment pending technical testing on 29th April. The technical report was received on 5th May. Discuss about the time limit available to the officer for finalizing the provisional assessment, that is 2 months from the date of receipt of report, and guide Mr. X as of when his provisional assessment will be finalized. Finalized. इसका भी हमने किताब, किताब असेसमेंट, तो ये हमारी कस्टम्स की बुक है, पीडीएफ भी अवेलेबल है, इसमें मैं आपको दिखला भी देता हूँ। और ये अगेन ये कस्टम्स में आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। टाइम लिमिट फॉर, ये पहले लॉ तो दिखला दूँ। तो ये आया था customs finalisation of provisional assessment regulations 2018, notification number date दिया हुआ है। और the time the proper officer shall finalise the provisional assessment within 2 months of receipt of this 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 जो रिपोर्ट है, केमिकल और other test report where the provisional assessment was ordered for that reason. तो वो काफ़ी लंबा रूल्स है, यही आपको इसी के बारे में लिखना था आपको। तो थैंक यू सो मच। आप हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, हमें बहुत अच्छा लग रहा है। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर से अपना व्यू पॉइंट लिखिए। और जनवरी में दोबारा एग्ज़ाम होने वाला है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी का एग्ज़ाम माशाअल्लाह बहुत अच्छा गया होगा। आप फ्लाइंग कलर से पास करें, यही हमारी कामना है। और कोई भी बात हो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, हम लोग पूरी कोशिश करेंगे उसका जवाब देने का। So thank you so much, bye bye.